जय हिंद, welcome to humanities revision. आज हम लोग देखेंगे companies rule in India from 1773 to 1858 और उसमें क्या क्या कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट हुए थे। उससे पहले थोड़ा सा उसके बैकग्राउंड को देखते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी 1600 में as a trader India आई और क्वीन एलिजाबेथ फर्स्ट ने ईस्ट इंडिया कंपनी को एक्सक्लूसिव राइट दी हुई थी इंडिया में ट्रेड करने के लिए, मतलब कि कोई और कंपनी इंडिया में ट्रेड नहीं कर सकती थी। ईस्ट इंडिया कंपनी को ट्रेड मोनोपोली दिया गया था और रॉबर्ट क्लाइव को बंगाल का फर्स्ट गवर्नर बनाया गया। याद रखिएगा ये फर्स्ट गवर्नर थे। इन्होंने दो बैटल्स लड़ी। फर्स्ट थी बैटल ऑफ पलासी 23 जून 1757 को लड़ी गई और सेकंड थी बैटल ऑफ बक्सर जो 1764 में लड़ी गई। दोनों बैटल्स में रॉबर्ट क्लाइव जीत गए। तो इसके बाद समझौता हुआ, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद साइन किया गया 1765 में। इसमें अब कंपनी को दीवानी राइट्स मिल गया था बंगाल, बिहार और उड़ीसा का, यानी कि कंपनी का अब रिवेन्यू रिलेटेड भी पावर मिल गए थे। अब कंपनी के पास एक्सक्लूसिव राइट भी थी और दीवानी राइट्स भी, लेकिन कंपनी के जो ऑफिसर्स थे वो अपनी झोली भरने में ध्यान देते थे, वो बहुत करप्ट थे। तो कंपनी के लोग अमीर तो हो रहे थे लेकिन कंपनी डेट में जा रही थी। तो इन्हीं प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए और ऑफिसर्स के ऊपर थोड़ा कंट्रोल स्टेबलाइज करने के लिए Regulating act लाया गया 1773 में। इसमें कुछ रूल्स को चेंज किया गया, कुछ नए नए रूल्स इंट्रोड्यूस किए गए। जैसे कि पहले तीन प्रेसिडेंसीज हुआ करती थी। फर्स्ट थी बॉम्बे, सेकंड मद्रास और थर्ड बंगाल। तो बंगाल के जो गवर्नर थे उनको और ज़्यादा लेजिस्लेटिव पावर दे दिया गया और बंगाल के गवर्नर को गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल बना दिया। वारेन हेस्टिंग्स को बंगाल का फर्स्ट गवर्नर जनरल बनाया गया। इन्होंने दीवानी राइट्स को ख़त्म कर दिया। तो एक तो गवर्नर जनरल्स काउंसिल बना और दूसरी तरफ कोलकाता में, जिसको फोर्ट विलियम भी कहा जाता था, वहाँ सुप्रीम कोर्ट बनाया गया और कंपनी के ऑफिसर्स को प्राइवेट ट्रेड और रिश्वत लेने से प्रोहिबिट कर दिया। तो इस एक्ट में ये मेनली तीन चेंजेस हुए थे। और अब एक तरफ सुप्रीम कोर्ट था और दूसरी तरफ गवर्नर जनरल्स इन काउंसिल, एक गवर्नर जनरल्स काउंसिल कि गवर्नर जनरल्स काउंसिल। अब दोनों के बीच में पावर टसल शुरू हो गया। गवर्नर जनरल्स काउंसिल बोले हम ज़्यादा पावरफुल हैं, सुप्रीम कोर्ट बोले हम ज़्यादा पावरफुल हैं। तो इन दोनों के बीच इन्हीं दोनों इन्हीं लड़ाई को शांत करने के लिए और दोनों के बीच पावर का बंटवारा करने के लिए Regulating act में कुछ अमेंडमेंट किया गया और अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781 लाया गया। अमेंडिंग एक्ट ऑफ 1781 जिसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी कहते थे।
अब गवर्नर जनरल काउंसिल और सुप्रीम कोर्ट, इन दोनों के बीच पावर का बंटवारा हो गया। गवर्नर जनरल को थोड़ा ज़्यादा पावर दे दिया गया। इनको जितने भी ऑफिशियल एक्ट होंगे कंपनी के, उन सब का कंट्रोल, इसके साथ साथ रिवेन्यू और उससे रिलेटेड मैटर्स का भी कंट्रोल। इसके साथ साथ कंपनी के जो सर्वेंट्स थे, उनके ऑफिसर्स थे, उन पर भी गवर्नर जनरल काउंसिल का ही कंट्रोल दिया गया। यहाँ तक कि प्रोविंशियल कोर्ट का भी कंट्रोल गवर्नर जनरल काउंसिल को और सुप्रीम कोर्ट को कहा गया जो पर्सनल लॉ होंगे, जैसे कि हिंदू को हिंदूज लॉ से, मुस्लिम को मोहम्मडन लॉ से ही कोर्ट में ट्रायल करे। इतना सब कुछ करने के बाद भी रूल सही से नहीं हो रहा था। तो 1784 में Pitt's India एक्ट लाया गया। इसमें कंपनी के पॉलिटिकल और कॉमर्शियल फंक्शंस को अलग कर दिया गया और फिर दो बॉडीज़ बनाई गई। फर्स्ट थी कंपनी के कॉमर्शियल अफेयर्स को मैनेज करने के लिए कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बनाया गया। इसके अलावा बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया गया। बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो सिविल और मिलिट्री गवर्नमेंट के सारे ऑपरेशंस को डायरेक्ट करने के लिए था। तो ये दो बॉडीज़ बनाई गई। मतलब इस एक्ट ने डबल गवर्नमेंट का सिस्टम इंडिया में स्टेबलाइज किया। सिस्टम ऑफ डबल गवर्नमेंट, ये एक्ट सिग्निफिकेंट था। इसके पीछे दो रीजंस थे। वो दो रीज़न देखते हैं। इसमें पहली बार कंपनी की जो टेरिटरी थी इंडिया में, उसको ब्रिटिश पोजीशन इन इंडिया कहा गया और दूसरा ब्रिटिश गवर्नमेंट को सुप्रीम कंट्रोल दे दिया गया इंडिया में कंपनी के अफेयर्स और इसके एडमिनिस्ट्रेशन पर। ये थे Pitt's India एक्ट। इसके बाद 1786 में रॉबर्ट सॉरी 1786 में लॉर्ड कॉर्नवालिस को बंगाल का गवर्नर जनरल बनने के लिए कहा गया। तो इन्होंने कहा मेरी दो शर्तें हैं, मान लो तो मैं बन जाऊंगा। पहली शर्त थी स्पेशल केसेस में काउंसिल के डिसीजन को ओवरराइड करने का पावर दिया जाए और दूसरा था उनको कमांडर इन चीफ बनाया जाए। तो इनके इन्हीं दोनों शर्तों को मानने के लिए एक्ट ऑफ 1786 लाया गया और इनको बंगाल का गवर्नर जनरल बनाया गया। अब इसके बाद 1793 में चार्टर एक्ट आया। इसमें फर्स्ट थी लॉर्ड कॉर्नवालिस को जो ओवरराइडिंग पावर दिया गया था उसको फ्यूचर के गवर्नर जनरल और प्रेसिडेंसीज के जो गवर्नर्स थे उनके लिए एक्सटेंड कर दिया गया। इसके बाद सेकंड, गवर्नर जनरल को और ज़्यादा पावर और बॉम्बे और मद्रास के जो गवर्नमेंट गवर्नर थे, उनके ऊपर भी कंट्रोल दे दिया गया। और तीसरी थी कि कंपनी का जो ट्रेड मोनोपोली था, उसको अगले 20 साल के लिए बढ़ा दिया गया। मतलब 20 साल तक कोई और कंपनी ट्रेड नहीं कर सकती थी। और फोर्थ था बोर्ड ऑफ कंट्रोल, और उसके जो स्टाफ थे उनको सैलरी वगैरह भी इंडियन रेवेन्यू से ही पे किए जाएंगे। तो जितने भी charter act आते थे वो सारे 20 सालों तक चलते थे, तो ये भी अगले 20 सालों तक चलेगी। तब तक आप लोग एक काम करो, नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब बटन होगा, उसको क्लिक करके बेल आइकन दबा दो और लाइक भी कर दो और कमेंट में बताओ वीडियो कैसा है, मतलब आपको कैसा लगा। तो ये सब करते करते 20 साल हो गए। फिर आया charter act of 1813, एक नया charter act आया। इसमें देखते हैं क्या क्या था। फर्स्ट, इसमें कंपनी के जो ट्रेड मोनोपोली थी उसको ख़त्म कर दिया गया था। हालांकि उनका मोनोपोली चाइना और चीनी, सॉरी चाइना और चाय के ट्रेड में रहा था, मतलब चाय के ट्रेड और चाइना के साथ ट्रेड में उनका मोनोपोली अब भी रहा। और क्रिश्चियन मिशनरीज जो थी उनको इंडिया में अलाउ कर दिया गया for the purpose of enlightening the people, मतलब कि यहाँ के लोगों को अब क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट करना अलाउ कर दिया गया। इसके अलावा जो वेस्टर्न एजुकेशन थी उनको भी इंडिया में स्प्रेड करना शुरू कर दिया गया। और इसके अलावा फोर्थ थी लोकल गवर्नमेंट्स को लोगों से टैक्स कलेक्ट करने और अगर कोई ना दे तो उनको पनिश करने का पावर दिया गया। अब इसके बाद एक और charter act आई 1833 में। चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या नए रूल्स इंट्रोड्यूस किए गए थे इंडिया में गवर्नेंस के लिए। तो फर्स्ट थी कि जो पहले गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल थे उनको गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बना दिया गया। इसके अलावा उनको सिविल और मिलिट्री पावर दे दिया गया। और लॉर्ड विलियम बेंटिक को गवर्नर जनरल ऑफ इंडिया बनाया गया। ये इंडिया के फर्स्ट गवर्नर जनरल थे, first governor general of India. Governor general of India को पूरे ब्रिटिश इंडिया का एक्सक्लूसिव लेजिस्लेटिव पावर दे दिया गया। और ईस्ट इंडिया कंपनी जो एक कॉमर्शियल बॉडी थी, अब वह पूरी तरह से एक एडमिनिस्ट्रेटिव बॉडी बन गई। और इसी में पहली बार सिविल सर्वेंट के सिलेक्शन के लिए ओपन कंपटीशन का सिस्टम इंट्रोड्यूस किया गया, पर कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स के अपोजिशन के कारण ये शुरू नहीं हुआ, उसको खारिज कर दिया गया। मतलब फर्स्ट अटेम्प्ट में इससे भी नहीं हुआ। फिर इसके 20 साल बाद फिर से charter act of 1853 आया। ये एक नया charter act था, charter act of 1853। चलिए देखते हैं इसमें क्या-क्या नए रूल्स इंट्रोड्यूस किए गए थे।
इसमें फर्स्ट थी गवर्नर जनरल काउंसिल के लेजिस्लेटिव एंड एग्जीक्यूटिव फंक्शन को सेपरेट कर दिया गया, अलग कर दिया गया और एक separate governor general legislative council बनाया गया, जिसको इंडियन सेंट्रल लेजिस्लेटिव काउंसिल कहते थे। The Indian central legislative council. पहली बार लेजिस्लेटिव काउंसिल में लोकल रिप्रेजेंटेशन को इंट्रोड्यूस किया गया और गवर्नर जनरल काउंसिल के छः नए मेंबर्स में से चार मद्रास, बॉम्बे, बंगाल और आगरा से अपॉइंट किया गया। और इसके अलावा पहली बार सिविल सर्वेंट के सिलेक्शन और रिक्रूटमेंट के लिए ओपन कंपटीशन का सिस्टम लाया गया। अब इसमें इंडियंस भी अलाउ थे और इसके लिए मैकॉले कमेटी 1854 में अपॉइंट किया गया। The committee on the civil services, Indian civil services. इसके अलावा इसमें कंपनी के रूल को एक्सटेंड किया गया, लेकिन कब तक ये कुछ क्लियर नहीं था, यानी कि ये एक क्लियर इंडिकेशन था कि कंपनी के रूल को कभी भी ख़त्म किया जा सकता है। इसके बाद 1857 में रिवोल्ट हो गया, जिसमें हमारे मंगल पांडे जी थे। इस रिवोल्ट को first war of Indian independence भी कहा जाता है। पहली बार अंग्रेज़ों के खिलाफ रिवोल्ट हुआ था। तो अब कंपनी को कहा गया तुम छोड़ दो, तुमसे नहीं हो पाएगा, और 1858 में Crown rule शुरू हो गया। Crown rule जो 1947 तक चला। इसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे। तब तक के लिए आप लोग हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए। जय हिंद, वंदे मातरम, भारत माता की जय। और हाँ, कमेंट में बताइए वीडियो कैसा लगा और कुछ सजेशन देना हो तो वो भी ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।